जैतून के सिरके से क्या आपको फ़ायदा मिल रहा है?
हाँ अब मुझे फ़ायदा है, इसलिए मैं फिर दोबारा मंगाई।
फ़ायदा है।
पहले तो मैं काम करती रही तो काम करने नहीं होता, एकदम परेशानी हो जाता, तो मैं आधा आधा काम छोड़ के आ जाती घर पे।
हम्म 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 हम्म।
जब से ले रही हूँ ठीक है।
नमस्कार, आदाब, स्वागत है आप सभी का हमारे बेहद खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ शैलजा त्यागी। दर्शकों, hakim suleman khan साहब की पूरी टीम पहुंची हुई है बैंगलोर, जहां पे हम मुलाकात कर रहे हैं बैंगलोर में रहने वाले उन सभी पेशेंट से जो हमसे जुड़े हुए हैं, जो हमारे प्रोग्राम का ना सिर्फ एक हिस्सा हैं बल्कि परिवार का सदस्य हैं। जानने हम पहुंच रहे हैं उनके घर, उनकी सेहत का हाल, वो हकीम साहब के कौन-कौन से नुस्खे अपना रहे हैं, कितना उनको लाभ मिल रहा है और उनके ज़रिए और कितने लोगों को भी आराम पहुंच रहा है। वो अपने फैमिली मेम्बर्स में या फिर और अपने फैमिली फ्रेंड्स में कितने लोगों तक हकीम साहब के नुस्खे, दवाइयाँ पहुंचा चुके हैं और उन लोगों को कितना आराम पहुंचा है, ये सारी ख़ास बातचीत करने के लिए मैं अपनी एक ख़ास पेशेंट के घर मौजूद हूँ जो बैंगलोर में ही रहती हैं, जिन्होंने अपने घर हमें इनवाइट किया है। तो मैं जिनकी बात कर रही हूँ उनका नाम है रज़िया। चलिए मिलकर उनका स्वागत करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है मैम, आदाब। मैम, आपकी उम्र कितनी है और घर में कौन-कौन है?
मैं, मेरी लड़की रहते हैं, मेरी बड़ी लड़की का शादी हो गया, हम दोनों रहते हैं।
हम्म। अच्छा, उम्र कितनी है?
हाँ, उम्र मेरी है चालीस के करीब।
लगभग, ठीक है।
हाँ है।
हकीम साहब से आप कैसे जुड़ी?
मैं हकीम साहब से टीवी का प्रोग्राम देखती थी।
हम्म।
जब मैं आके वो हकीम साहब मुझसे बोलते थे, जब मैं फ़ोन, मेरी लड़की फ़ोन करके बताई।
हम्म। कौन सी दवाई का इस्तेमाल किया और बीमारी क्या रही आपको?
बीमारी मेरे को कुछ कहीं भी गई तो एकदम परेशानी होता, हौल हौल, तो हकीम साहब बोलते थे, तो हम वही अपना मंगाए।
हम्म। क्या चीज़ थी?
जैतून का सिरका।
जैतून का सिरका, बस वही इस्तेमाल किया।
का सिरका हाँ, वही इस्तेमाल करे और अभी काला गोंद मंगा के है, वो भी इस्तेमाल कर रहे हैं।
हम्म। ठीक है।
हाँ।
जैतून के सिरके से क्या आपको फ़ायदा मिल रहा है?
हाँ, अब मुझे फ़ायदा है, इसलिए मैं फिर दोबारा मंगाई।
फ़ायदा है। दोबारा मंगाई।
हाँ।
कब से इस्तेमाल कर रही है जैतून का सिरका?
मैं एक साल से इस्तेमाल कर रही हूँ।
और अभी ठीक है?
हाँ। हाँ, अभी ठीक है, बहुत बहुत।
ठीक है। आपके ज़रिए क्या आप किसी और
हाँ, मेरे ज़रिए मैं हमारे समधिन को भी बोली थी, वो भी मंगा के यूज़ कर रहे।
हम्म, हम्म।
हाँ,
उन्हें क्या तकलीफ है और वो क्या इस्तेमाल कर रहे हैं?
वो भी, उनको भी थोड़ा शुगर था, उनको भी ऐसा ही परेशानी था, तो मैं बोले मंगा के यूज़ कर रहे वो भी।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
अभी काला गोंद भी वो भी मंगाए।
वो भी मंगाए।
हाँ, अभी थोड़ा बहुत कम है।
तो हकीम साहब जो दवाइयाँ बताते हैं, जिनका इस्तेमाल आप कर रहे हैं, तो पूरा भरोसा है?
हाँ, उसी का हाँ, मैं तो सबसे भी बोल रही, हाँ, भरोसा है, भरोसा है करके ही फिर मंगाए हम लोग।
हम्म, हम्म।
हाँ।
तो लगता है कि अब कभी भी कोई तकलीफ हो भी होगी, कभी भी कोई बीमारी होगी तो आप हकीम साहब की दवाइयाँ ही अपनाएंगी?
हाँ। हाँ, वही अपनाएंगे। वो भी बोले क्या सोम, मेथी, धनिया, आंवला ताकि गैस्ट्रिक होने से हाँ छह चीज़ें हाँ वो भी हाँ घर में बना लेते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। 6 ची चीज़ें जो बताते हैं वो। अच्छा, बना लेती हैं घर में? बना के रखा हुआ है?
हाँ हाँ इस्तेमाल करते हैं।
अच्छा, इस्तेमाल करते हैं?
मैं तो अभी गैस की गोली बाहर का कुछ नहीं ले रही हूँ अभी।
तो पेट ठीक रहता है? अच्छा, सिर्फ़ वो चूरन खाती हैं?
हाँ हाँ वो चूरन खाती हूँ वो पीती हूँ।
अ, सिरका।
हाँ सिरका।
ठीक है।
हाँ।
हकीम साहब का प्रोग्राम देखती हैं मैम, ठीक है?
हाँ मैं देखती हूँ।
तो हकीम साहब की कोई ऐसी बात जो आपको बेहद पसंद हो?
हाँ वही वो क्या बोलते हैं, मैं रहता सब नुस्खे अपनाओ, चाहे किसी को बोलो ताकि हर एक को पता चले।
हुँ, हुँ। हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
हाँ इसलिए हम लोग भी सबको बोले हमारे घर के बाजू आजू वो भी अपनाने वाले हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
हाँ ले लेने वाले हैं सब।
अच्छा, अच्छा। ठीक है, आप तो यूनानी ट्रीटमेंट से जुड़ गई हैं, जो हकीम साहब बताते हैं।
हम्म। हाँ हाँ।
क्या आप यूनानी में जुड़ने से पहले भी कोई और दवाइयों का इस्तेमाल करती थीं?
मैं तो ज़्यादा कुछ नहीं लेती थी। हाँ वो एक विटामिन सी इसके गोले लेती थी, वो कैल्शियम के गोलियाँ करके, अभी वो भी मैं नहीं खा रही हूँ।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। तो अंग्रेज़ी दवाइयाँ तो नहीं खाती हैं आप?
नहीं अभी कोई नहीं दवाई खा रही हूँ।
पहले खाई हैं?
हाँ पहले खाई थी।
आराम मिला?
नहीं उतना नहीं, वही थोड़ा खाते कम होता, फिर दर्द वही होता।
अच्छा, वैसे ही हो जाता है।
हाँ वैसे ही होता।
चलिए, आपके जो घर के लोग हैं, जब आपकी सेहत देखते हैं, सेहत में इतना फ़ायदा देखते हैं, तो उनका क्या कहना है?
हाँ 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 मेरी लड़की फ़ोन कर हाँ मंगाती है।
तो वो आपको स्वस्थ देख के खुश रहते हैं बहुत?
हाँ खुश रहते हैं। अभी आने वाली है वो आई नहीं, मेरी बड़ी लड़की है।
हुँ, हुँ, हुँ।
हम्म।
तो घर में कोई और भी इस्तेमाल करता है, हकीम साहब की दवाई?
नहीं मेरी लड़की भी कभी पी लेती है थोड़ा, कभी गैस्ट्रिक हो गया खाना नहीं खाई तो पी के सोती है।
ज हुँ, हुँ। अच्छा, तो आप पूरे दिन क्या करती हैं?
हाँ।
आप घर का पूरा काम खुद करती हैं या कहीं कोई काम भी करती हैं?
हाँ खुद मैं मैं बाहर भी जाके काम करके आती हूँ।
क्या काम करती हैं?
मैं कुकिंग करती हूँ। हाँ कुकिंग करती हूँ।
कुकिंग करती हैं। अच्छा, तो आप कुकिंग भी करती हैं, फिर घर का भी काम कर लेती हैं?
हम्म। हाँ घर के भी आके मेरी लड़की कर लेती, ऐसा भी मैं कुछ नहीं करती, थोड़ा बहुत कर लेते हैं, बाहर का करके आ जाते हैं।
अच्छा, अच्छा। हुँ, हुँ, हुँ। चलिए, तो बाहर जाके आप कुकिंग करती हैं और कितने घरों में खाना बना लेती हैं?
हाँ। मैं अभी चार घर में कर रही हूँ।
कर रही हैं, तो
हाँ अभी मेरी बेटी दामाद बोल रहे मत करो, तो थोड़ा बहुत कर लेंगे करके कर रही हूँ।
<laughs>
हम्म।
अच्छा, तो ऐसा नहीं लगता आपको कि अभी घर में बैठना चाहिए, थोड़ा-थोड़ा करते रहना चाहिए काम, हाथ-पैर चलते रहने चाहिए?
हाँ करते रहना चाहिए। हाँ बैठना नहीं करके कर।
चलिए, बहुत अच्छा काम आप कर रही हैं कि इस उम्र में भी आप घर पे जाके लोगों को खाना खिला रही हैं, सबसे बड़ी बात है।
हाँ हम्म। हाँ हाँ।
तो तब कोई तकलीफ़ तो नहीं होती अ, शरीर में अ, थकान तो महसूस नहीं होती किसी तरीके की?
नहीं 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 हो रही है, नहीं अभी पहले सका नहीं है। पहले तो मैं काम करती रही तो काम करने नहीं होता।
मन नहीं करता था।
हाँ एकदम परेशानी हो जाता, तो मैं आधा आधा काम छोड़ के आ जाती घर पे।
हुँ। हुँ, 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 हुँ।
जब से ये ले रही हूँ ठीक है।
ठीक है।
हाँ बहुत ठीक है।
कभी बात हुई है हकीम साहब से?
नहीं हकीम साहब से तो नंबर नहीं लगता, एक एक बार लगा नहीं तो हम उनके देख के ये कर रहे हैं।
अ मैम 10 सालों से आप सर का प्रोग्राम देख रही हैं, उनसे जुड़ी हुई हैं, अपने मन की कोई बात कहना चाहती हैं तो आप कह सकती हैं इस इंटरव्यू के ज़रिए हकीम साहब से।
हाँ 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 हकीम साहब से बहुत अच्छा लगा देख के, वो दवा लेके भी बहुत अच्छा लगा मेरे को। मैं सबको भी बोल रही हूँ लेने के लिए।
चलिए, तो जो लोग अभी तक यूनानी ट्रीटमेंट नहीं अपनाए हैं, उन
हाँ, उन्हीं को सब बता रही हूँ मैं लेने के लिए।
लेना चाहिए उन्हें यूनानी ट्रीटमेंट।
हाँ, लेना चाहिए, लेना चाहिए।
लेकिन यूनानी ट्रीटमेंट में तो सब्र रखना पड़ता है, ये सब्र कैसे आया फिर?
हाँ, उन लोग नहीं रखे तो कुछ नहीं मिलेगा, तो रखना चाहिए।
हुँ। आराम मिलेगा फिर उन्हें।
हाँ, आराम मिलेगा। यानी कि उन लोग बोलते जल्दी करना, ये आराम से लगता है।
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
हाँ।
रज़िया जी बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, आपके घर आके, लेकिन आखिरी बात ज़रूर जानना चाहूँगी, ये जगह कौन-सी है?
आप
क्योंकि बैंगलोर में ऐसे-ऐसे नाम हैं कि मैं खुद भी भूल जाती हूँ कि कौन-सी जगह है।
हाँ हाँ, सब एक केरल के जगह नाम है।
जी, जी।
ये तो सज्जापुर हल्लूर। हाँ, हल्लूर।
हरलूर, ये हरलूर जगह है बैंगलोर की, आप हरलूर में रहती हैं।
हाँ, ये हल्लूर बेंगलुरु के। हाँ, हल्लूर में है। हाँ,
चलिए, शुक्रिया मैम आपने अपना वक़्त हमें दिया और आपसे मिलने का हमें मौका मिला, बहुत-बहुत शुक्रिया।
आपको भी शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
हमारी पूरी टीम की तरफ से भी आपको ढेर सारी अ, दुआएँ और ढेर सारी शुभकामनाएँ। आप ऐसे ही स्वस्थ रहें, सेहतमंद रहें। शुक्रिया मैम।
हाँ, सब सब शुक्रिया।
तो दर्शकों, आप सभी ने सुना अभी रज़िया जी को, जिन्होंने अपना अनुभव हमसे शेयर किया है। यही जानने तो हम उनके पास पहुँचे, उनके घर। हम बैंगलोर में इस वक्त हैं और बहुत खुशी के साथ मैं ये कह सकती हूँ कि जितने भी पेशेंट से मुलाकात कर रही हूँ, बहुत अच्छे उनके रिजल्ट्स देखने को मिल रहे हैं। हकीम साहब के नुस्खे जो उन्होंने अपनाए हैं, जो दवाइयों का सेवन उन्होंने किया है, तो वो लोग बहुत सेहतमंद, बहुत स्वस्थ हो गए हैं और लगातार उन लोगों की भी खिदमत कर रहे हैं जो ज़रूरतमंद हैं, जो अभी तक यूनानी ट्रीटमेंट से नहीं जुड़े थे, घरेलू नुस्खे नहीं अपनाए थे। तो आप सभी से कहना चाहूँगी, आप भी अपना ख्याल खुद रख सकते हैं, वो भी घर बैठे-बैठे, जिसके लिए आपको कहीं जाना नहीं होता है, पेशेंट्स की लंबी लाइन में आपको नहीं लगना होता है। तो अगला नंबर आपके घर का भी ज़रूर हो सकता है। अगर आपको भी हकीम साहब की किसी दवाई से फ़ायदा पहुंचा है तो आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं, आप भी अपने घर हमें इनवाइट कर सकते हैं। आज के इस खास कार्यक्रम में बस इतना ही और मुझे भी दीजिए इजाज़त। नमस्कार, आदाब।